उश्मा के संचालन के बारे में बताने जा रहे हैं उश्मा का संचालन यानि उश्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना ये प्रक्रिया पूरी क्या कहलाती है उश्मा का संचालन इसे हम इस तरह से भी समढ़ सकते हैं यह हमारा एक एलमुनियम का रॉड है इसको हम यहां पर गरम करने जा रहे हैं और इसके अगले सिरे पर यहां पर बोल्ड पिने लगी हुई है इसको हम यहां पर गरम कर रहे हैं दिखा आपने पहली पिन गिरी है यहां पर अब दूसरी पिन गिरी अब तीसरी पिन गिरी जानते हैं ऐसा क्यों होता है ऐसा उश्मा के संचालन के कारण होता है अब ये उश्मा इस जगह से यहां तक पहुंचती कैसे है इस पहुंचने की प्रक्रिया में क्या क्या होता है ये हम आपको बताते हैं होता क्या है? यहां पर जब हम इस Eightunivers कीarwood को गरम करते हैं तो यहां के कन को उड़ल क्या होते हैं है इसलड़ में कमपन करने के बार ये इनमें उश्मण होती है और ये अपने आगे वाले कन को उश्मा दे देते हैं इस तरहें उस कण में भी उश्मा आ जाती है और वो अपने आगे वाले कण को देते रहते हैं उश्मा तो इस तरहें ये पूरा प्रक्रम चलता रहता है कि एक कण उश्मा लेता है अपने पहले वाले कण से फिर वो अपने आगे वाले कण को देता है फिर वो आलकण अपने से बादवाले कण को देता है, इस तरह इस पूरे प्रोसेस में उश्मा का संचालन होता है, तो उश्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना ही उश्मा का संचालन कहला था